हेलो वेलकम बेक टो वर यूट्यूब चैनल सेनर एडवांस एजुकीशन आई एम मोहिधवन इन टोड़े वी आ गूंग टॉक अबाओ चेप्टर नमबर 4 एलजेब्रिक एक्सप्रेशन ओफ किलास 7 तो आज हम किलास 7 के चेप्टर नमबर 4 के माद में पढ़ेंगे पिछली वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिसको बेसिक फंडमेंटस जानने हैं ये क्या होती है इसाय चाहे है वेरियेबल क्या है かौंसनंट क्या है तो विछली वीडियो को एक बाद जुरूर देखें ठीक हो चले स्टार्ट करते हैं कॉश्शन नमबर 8 है हमारा वर शुथ माइनस 6x माइनस 7 में क्या एड करें हमें क्या एड करना चाहिए ताकि वह नंबर 4x2 प्लस x-2 बन जाए देखो इसको थोड़ा अच्छे तरीके समझते हैं क्योंकि आपने रट लिया फिर तो मामना खराब है समझने पर धियान देना है एक तेके से मैं आपको सिंपल कोशन दे रहा हूं कि 5 में ठीक है 5 में हम क्या एड करें जो वह 7 बन जाए तो बताओ आप क्या आंसर करोगे फाइव में कौन सा नंबर एड करें जो 7 हो जाए तो आपको किसा टू एड कर दो फाइव और टू हमारे 7 हो जेंगे ठीक है हमें टू एड करना पड़ेगा अभी टू आया कैसे अभी टू कैसे आया यह टू आया जब आपने 7 में से 5 को सब्ट्रेट कर दिया वह 7 में से 5 2 के टू आया एसे बिल्कुल सेम करने है हमें बनाना क्या है हमें यह लेकर आना है इस वाले नंबर को यह बना देना है तो fife ko seven मना एन तो जो बनाना एथ इसमें से माइन्स कर लेंगे पहले वाले नंबर को तो 4x square plus x minus 2 में से 3x square minus 6x minus 7 को सब्टेट करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा तो चलिए देखते कैसे question solve करने question number 8 4x square plus x minus 2 में से सब्टेट करना है 3x square minus 6x minus 7 जब भी सब्टेट करते हैं मैंने बता रखे कि bracket लगाना है अब यह जो बाहर bracket के बाद जो minus का sign है इसकी वैसे 3x square हमारा minus का हो जाएगा 6x हमारा plus का हो जाएगा और 7 हमारा plus का हो जाएगा ठीक जब minus वाले थे हो पॉजिटिव हो गए और जो positive वाले थे वो negative हो गए अब same times को रेखेंगे 4x square यह रहा और 3x square यह रहा ठीक है x यह 3 हमारा negative है क्योंके स्क्याइक माइनस है और वाला हो एक माइनस वाल तो प्लस माइनस माइनस सब्ट्रैट करते हैं और से 3 गए तो 1x square 1 लिखो मतलिको मरजी है x वाला देखते हैं यहाँ पर प्लस x है यहाँ पर प्लस 6x है दोनों ही positive है तो plus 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 होते है 6x और यह 1x कितने हो गए 7x 7 positive है और 2 negative है एक negative एक positive subtract ही करना है तो 7 में से 2 गए 5 यहाँ पर plus क्यों लगाया क्योंकि 7 बड़ा है 2 और 7 में से बड़ा क्या है 7 7 क्या कि प्लस है तो plus लगाएंगे बड़े नमबर के आगे वाला ही sign हम यूज करते हैं तो जहले question number 8 complete question number 9 question number 9 है what should be subtract हमें क्या minus करना चाहिए from 0 0 में से to get टाकि वो x square minus x plus 3 बन जाए इसको भी पहले दिमाग में सोचनी कोशिश करते है question कहे कह रहा है मैं कहा हूँ कि 0 में से 0 में से क्या minus करूँ मै 0 में से mouse भी नहीं चलता है 0 में से क्या minus करे जो answer 1 आ जाए अब 0 में से अगर मैं 1 minus करूँँग तो यह minus 1 answer आ जाएगा क्योंकि 0 minus 1 अब यह तो कर नहीं सकते हैं तो हमें क्या करना पड़ गा कि एक minus और आगरम लगा लेते हैं कि अगर मैं 0 में से minus 1 को ही subtract कर लो तो यह minus minus plus हो जाएगा और plus का 1 हमारा answer आ जाएगा ठीक मतला हमें जो answer लाना है उसी का negative answer ही answer हो जाएगा देखो कैसे question number 9 में समझ में आगा कि 0 में से subtract करना है तो 0 में से subtract कर दिया जो अगला number था उसे हमने bracket में ले लिया इस minus की वैसे x square minus का हो गया यह x हमारा positive हो गया ठीक है और यह जो 3 हमारा positive है तो क्या हो गया negative तो यह हमारा answer है जीरो में से अगर कोशी number को subtract करना है न तो वो answer लाने के लिए तो वो ही answer में minus वाले plus के कर लेते है plus वाले minus के कर लेते है answer यह लाना था न तो इसी में बस यह minus का कर दो यह plus का कर दिया है minus का कर दिया यह हमारा answer हो जाएगा question number 10 simplify each of the following question दे रखे simplify करने solve करने question number 10 question number 10 question है हमारा x square minus 3x plus 5 minus 1 upon 2 bracket के इंदर 3x square minus 5x plus 7 अब यह जो bracket यहाँ पर देखो यहाँ से लेकिए यहाँ तक तो कोई लिक्कत है नी इसको तो मने as it is लिख दिया यह minus का minus कर दिया अब यहाँ से question change होना start हुआ है अब यहाँ पर change कैसे हुआ यह देखो यह है 1 upon 2 अब यह 1 upon 2 भी जो है bracket के यहाँ पर 1 upon 2 में और bracket के अंदर जो number है इनके बीच में यहाँ पर कोई sign नहीं है ना यहाँ पर plus लगा हुआ है ना यहाँ पर minus लगा हुआ है जब ऐसे कोई sign नहीं होता तो multiply ही मान ल करेंगे फिर 1 upon 2 की multiply यह पहले हं 3 में करेंगे फिर 1 a пон 2 की multiply 5 में करेंगे और फिर 1 upon 2 की multiply 7 में कर लेंगे viote 3 में 3 की multiply one में 3 वन्तफ्री और upon graph क्या जेगा 2 एकसforme स्कवायर थी लगा दिया अब 1K multiply 5 में 1 5s are 5 नीचे जो 2 है और 5 के साथ X है तो यहाँ पर X भी आ गया 1K multiply 7 में 1 7s are 7 denominator में 2 है तो 2 लिखी दिया और यहाँ पर कुछ X वगदर कुछ है नहीं तो यह यह आ गया अब देखो यहाँ पर एक चीज और observe करोगे आप कि यह तो 3X square अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर क्या कर दिया यह 5X क्या गया था माइनस तो यहाँ पर क्या हो गया प्लस यहाँ पर 7 क्या गया प्लस था तो यहाँ पर क्या हो गया माइनस अब यह क्यों हुआ तो ब्रेकेट के बाद यह जो अपॉन टू है यह नेगिटिव है जब माइनस वन अपॉन टू के माइनस फाइम में हुई माइनस वन अपॉन टू है और माइनस फाइव है तो माइनस माइनस क्या होगा यहाँ पे प्लस हो गए ठीक यह माइनस वाला है लेकिन सेवन प्लस वाला है तो प्लस माइनस इसलिए पर एक एक स्क्वाइर वाला यह है कि थ्री अपॉन टू एक स्क्वाइर इन दोनों को एक साथ लिए खाली एक्स वाला देखो एक यह है फाइव अपॉन टू एक्स और एक यह है थ्री एक्स इन दोनों को एक साथ लिए आगे पीछे कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नही इसे पहले इसे बाद में ऐसे आप कर सकते हो एक हमारा 5 यह रहा और 7 अपॉंट 2 हमारा यह रहा तो like terms को एक साथ लिए इनके denominator का LCM लिया 1 और 2 का LCM रहेगा 2 1 के टेमर में 2 2 times आता है इसलिए 2 की multiply x में होगे 2x square minus 2 के टेमर में 1 1 time 1 की 3 में 1 3 जा 3 शेम ऐसे ही यहाँ पर 2 and 1 के LCM 2 आएगा 2 के टेमर में 2 और 1 की multiply 5 में 5x minus 1 के टेमर में 2 2 time 2 time आया है इसलिए 3 की multiply 2 में कर दोए 3 2 जा 6 ऐसे ही 1 और 2 के LCM 2 1 के टेमर में 2 आता है 2 times 2 5 जा 10 minus का minus आ गया 2 के टेमर में 2 1 time और 1 की 7 में 7 2x square में से 3x square आ गया 2 में से 3 गया तो minus 1 इसलिए minus x square upon 2 यहाँ पर लगा सकता आपकी मरजी है अब यहाँ पर देखो plus था तो minus हो गया आप क्यूं हुआ क्यों हुआ क्यूंकि 5 में से 6 गये वह 5 में से 6 जाएंगे तो minus 1 बचेंगे इसलिए यहाँ पर क्या हो गया माइनस तो minus x बच गये और अप ओन में क्या गया 2 यहाँ पर 10 में से 7 गये तो क्या हो गया 3 और अप ओन में क्या है 2 तो यह है हमारा question का answer इसका second part second part भी same है देखो 5-3x plus 2y minus bracket के अंदर 2x minus y ठीक है bracket close फिर ऐसे next bracket के अंदर है 3x minus 7y plus 9 तो पहले हमने क्या किया देखो 5 का 5 as it means minus 3x minus 3x plus 2y का plus 2y यह जो minus है यह bracket के बार minus आ गया जब भी bracket के बार minus आ जाए तो थोड़ा ध्यान जो बढ़ा लिना चाहिए उस time पर क्योंकि माइनस की वैसे जो अंदर वाले साइन हो positive negative हो जाता है negative positive हो जाता है एक भी sign को आप change करना भूलगे तो पूरी महनत खराब हो जाएगी question में तो यह माइनस 2x हो जाएगा ठीक है और यह माइनस का तो यह क्यों हो जाएगा प्लस वाई अब देखो bracket के बाहर माइनस आ गया तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देने कि जो 3x है यह माइनस वालो हो जाएगा सेवन वाई प्लस वालो हो जाएगा यह 9 क्यों माइनस वालो अब तो आप स्वोल कड़ोगे एकस वाले एकसाथ लिखलो बाकी जो बचके उसे large में लिख लेंगे तो यह माइनस 3x minus 2x और minus 3x इन तिनों को एक साथ लेख लिया y वाले देखो 2y और यहाँ पर plus y plus 7y इनने एक साथ लेख लिया और यह बचके 5 और 9 इनने याल किले 5 minus 9 अब 3x, 2x और 3x इस क्या के भी minus इस क्या के भी minus तिनों ही negative time है तो minus minus क्यों होते है plus तो इन तिनों को plus कर लिया 3 and 2, 5, 5 and 3, 8 तो minus 8x square sorry minus 8x minus 8x 2y plus y plus 7y यह भी तिनों positive है तो 2 और 1 3, 3 और 7, 10 तो यहाँ पर क्यों होगे 10y और यह 5 positive है, 9 negative है तो एक positive, एक negative तो subtract करना पड़ेगा, 9 में से 5 गए 4, बड़ा क्या है, बड़ा 9 है 9 क्या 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 है, minus है, तो minus 4 ठीक, question number हमारा 11 देखते है question number 10 complete question number 11 simplify these expressions and find their values, if x की value है 3, a की value है minus 1, b की value है minus 2 3 questions है, इसमें देखते है कैसे कैसे होंगे बस value put करने है, बागे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, question number 11 simple question है, देखने में लगते है hard और होते simple है, देखो, question number first है, 2 a plus 4 plus 3 a plus 1, पहले हमें solve कर लेते हैं, भई, a वाले वाले हमें दिखाई देगा, ये भी 2 a, ये भी 3 a 2 a और 3 a, 5 a 4 and 1, 5 solve हो गया, अब फिर 5 का 5 लिखा, अब यहाँ पर जो a आ रहा है देखो, a की value क्या है, minus 1 a को ना लिखके, उसकी जगाँ पर क्या आ गया minus 1, plus का plus and 5 का 5, 5 की multiply 1 में, 5 ones are 5, ये minus सा तो minus आ गया, minus 5, और ये plus 5 हमारा as it is, ही, minus 5 plus 5 क्या हो गया, 5 में से 5 गया, 0, question number second अब इसका second part अपने आप करोगे third part, a minus b plus a b x plus 2 b, इसमें तो कुछ solve होगा नहीं, यहाँ पर चाहँ हो तो a b और b वाला solve कर सकता है, पर मैंने direct कर दिया, आपके मर्ज है, आप इस question को थोड़ा easy भी कर सकते हो, कि 2 b में से b गया तो खाली भी, थोड़ा से easy हो जगा, जब a की जगा पर क्या लिखना था minus 1, जो उसने का है, वो ही लिखना है, अपने पास से कुछ नहीं लिखना, a की जगा पर minus 1, b की जगा पर लिखना है minus 2, और x की जगा पर लिखना है 3, तो सबसे पहले a है, a की जगा आगे माइनस वन यह वहले माइनस का माइनस बी की जगह पर माइनस टू प्लस का प्लस एक जगह पर माइनस वन बी की जगह पर माइनस टू एक्स की जगह पर थ्री प्लस का प्लस आ गया यह वहले जो टू है यह टू का टू लिख लिया और बी की जगह पर क्या लिख दिया माइनस 2 जहां भी a b और x आ रहे हैं तो a को लिखेंगे नहीं क्या लिखेंगे minus 1 b को नहीं लिखेंगे b की जगह पर क्या जाएगा minus 2 और हमारा जो है x की जगह पर क्या जाएगा 3 ठीक यह तो minus 1 ऐसे ही आ गया अब देखिए यहाँ और यहाँ पर है 2-2 और यहाँ है माइनस तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस तो यहाँ पर क्या हो गया 6 अब यहाँ पर 8 में से 5 गए आंसर क्या जाएगा हमारा 3 टीक तो question number 11 complete question number 12 लास्ट question है इसके साथ exercise हमारी फिनिश हो गई है question number 12 लेक अभी तो question number बहुत है question number 12 लिखते है question number 12 है a की value दे रखे 3x square minus 7x और यहां पर पता नहीं यह क्या है plus 8 है यह माइनस 8 है भी देखते हैं बी की जगा पर है x square plus 8 minus 3 c की जगा पर है minus 5x square minus 3x plus 2 और दो question दे रखे पहले हमें value निकालने a minus b minus c की और फिर निकालने a minus b plus c तो a की जगा पर first value रखेंगे b की जगा पर second value और c की जगा पर third value देखिए देखो यहां पर a है a की जगा पर हमने क्या लिख लिया 3x square minus 7x plus 8 a की जगा पर पूरा आ गया फिर यह minus था तो minus लगा लिया अब b लिखा वाए b की जगा पर क्या लिख लेंगे x square plus 8x minus 3 तो b की जगा पर यह आ गया फिर जब माइनस हा तो माइनस लिख लिया अगर माइनस है तो bracket के अंदर ही लिखना है तो c की जगा पर क्या लिख लिए यह वाला number कि यह वाला expression sorry minus 5x square minus 3x plus 2 अभी जगा solve कर लेने पहले की तरह 3x square minus 7x plus 8 as it is आ गया अब यहां पर माइनस है तो x square minus वाला हो जगा 8 minus वाला हो जगा और 3 हो जगा प्लस वाला ठीक है minus x square minus 8x plus 3 यह 5x square positive हो जगा क्योंकि बाहर minus है तो plus 5x square यहां पर plus 3x हो जाएंगे और minus 2 अब x square वाले देखो कौन कौन से है एक तो यह है 3x square एक है यह खाली x square और एक है 5x square इन तीनों को solve करो वह 5 और 3 तो दोनों positive है तो 5 और 3 तो हो गए 8 और यहां पर minus x square तो 1 minus कर लिया 8 में से बन गए तो 7x square अब xx वाले देखो माइनस 7x माइनस 8x plus 3x तो माइनस 7 और माइनस 8 माइनस 15 हो गए माइनस 15 में से 3 को माइनस कर लेंगे तो क्या हो जागा माइनस 12x plus 8 और plus 8 के बाद plus 3 8 और 3 11 11 में से 2 तो यहां पर क्या आ गया नाइन इसी के साथ question number 12 हमारा है खतम हो गया इसका second part आपको अपने आप ही solve कर लेना है कि अब देखते है question number 13 question number 13 question number 13 में given है subtract by the column method की column method से हमें question को solve करना है column method से subtract कर लेना है देखते question number 13 देखिए 3x-5 को subtract करना है 7x plus 3 से 7x plus 3 में से माइनस करना है तो पहले के लिख लिए 7x-3 subtract क्या करना है 3x-5 तो नीचे क्या गया है 3x-5 और जब subtract करते हैं हमें पता है जब माइनस आता है तो अगले वाले ब्रेक्र में माइनस क्यों जाते थे ठीक तो इसलहें ब्रक्स, बाले नीचे बाए नंबर है अग ओ पोजिटीव है तो नेगिटीव हो जैगा और नेगिटीव है तो बशितिव है तो 5 and 3 कितने हो गए तो answer क्या गया 4x plus 8 second part देखते है कि 4x plus 3y में से subtract करना था 2x minus 4y को तो यह तो हमने लिख लिया 2x minus 4y अब यह 2x positive था तो क्या कर लिए negative यह 4y negative था तो क्या कर लिया positive नीचे वाइ नमबर में माइनस वाला प्लस और प्लस वाला माइनस ऐसा क्योंकि क्योंकि सब्ट्रेट करना है अगर बाइचन्स कोलम मेठेट से add करने के लिए कह दे तो कोई chain यह वा सिंपल हो जाएंगे फिस तो सीधा आंसर आ तो नमबर 14 में है the sum of 4xy 12xy यह आप अपने आप कर ले ना इन तिनों को प्लस कर ले ना जो आंसर आएगा मैं बता आए ना क्या आएगा 4 और 12 कितने होते हैं जो भी है इसमें 3 और एड कर ले ना अंसर आजेगा और कॉश्चन नमबर 15 है एड दा falling value यह भी बिल्कुल सेम है एड करना है एड तो हम करते हुए आई रही है फिर भी एक बार देख लेते हैं देखे इन तेनों को add करना है minus 7xy को माइनस 3xy को और minus 9 xy को इन्हें add करना है तो यह minus 7xy लिख लिया को मेक जगा पर आ गया plus अगला नमबर minus का है तो bracket के लिख लिया माइनस 7xy एगकि लिया तो plus minus minus 9xy हो गए है 903 दोनों negative तीनों ही negative है तो 703 10 10 19-19xy तीनों ही negative है तो minus minus प्लस होते हैं तो तीनों को add कर लिया कि एक इस विट्टिन का सेकिंड पाइट भी सेम है वह फोर x square y plus 8x sqr y plus अगला नंबर negative सा तो bracket के लिख लिए माइनस 2x square y तो 4 और 8 तो हमारा as it is आ गया और यह plus minus क्यों हो गया minus 2xy 8 और 4 12 12 में से 2 गए तो 10x square y ठीक इसे के साथ यह chapter हमारा exercise 4.1 complete हो गई है बाकि आपको किसी question में doubt हो तो आप मुस्से पूछ सकते है comment box में लिख सकते है ठीक आज के इस वीडियो में इतनी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर जो लाइक शेर जो करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू वेरी मच